आपने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का नाम सुना होगा। इसका काम दुनिया भर में शांति और सुरक्षा को इंश्योर करना है। यानी अगर दुनिया में किसी देश में गृह युद्ध जैसी सिचुएशन पैदा होती है या फिर दो देशों में युद्ध जैसी स्थिति बनती है, तो ये UNSC यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की ज़िम्मेदारी होती है कि वो ऐसी स्थिति से निपटने के लिए उन देशों में पीस मेंटेन करे और जरूरत पड़े तो वहाँ ट्रूप्स भेजे और सिचुएशन को कंट्रोल करे। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कुल 15 सदस्य देश होते हैं। इनमें पाँच स्थायी सदस्य है और 10 अस्थायी सदस्य है। अस्थायी सदस्यों की मेंबरशिप्स दो सालों के लिए होती है। हर दो साल पर इसमें नए देश शामिल होते हैं। लेकिन इसमें जो मेजर कंट्रोल है वो परमानेंट मेंबर्स के पास है, जिनमें अमेरिका, फ्रांस, रशिया, ब्रिटेन और चाइना आते हैं। ये देश यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर्स है और इनके पास एक खास अधिकार है जिसे वीटो पावर कहते हैं। वीटो एक ऐसी स्पेशल पावर है जिसकी मदद से यूएन में आए किसी भी प्रस्ताव या रेजोल्यूशन को गिराया जा सकता है, या फिर यूँ कहें कि उसे खारिज किया जा सकता है। हालाँकि अगर किसी प्रस्ताव से UNSC का कोई सदस्य देश पूरी तरह सहमत नहीं होता है और वो वीटो भी नहीं देना चाहता, तो वो देश अलग रहने का विकल्प चुन सकता है। भारत सालों से इस वीटो पावर को पाने के लिए ग्लोबल प्लेटफॉर्म से आवाज उठाता रहा है, लेकिन अब तक उसे कामयाबी नहीं मिली है। देखिए, वैसे तो चाइना को छोड़कर बाकी के जो चार देश हैं, अमेरिका, रशिया, फ्रांस और इंग्लैंड, वो भारत के परमानेंट मेंबर बनने के क्लेम को सपोर्ट करते हैं। लेकिन उन्हें भी ये पता है कि जब तक चाइना भारत के खिलाफ अपना वोट वीटो करता रहेगा, तब तक भारत UNSC का परमानेंट मेंबर नहीं बन सकता। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो बात यह है कि स्थायी सदस्य देश अपनी शक्तियों का बंटवारा नहीं करना चाहते। वो नहीं चाहते कि किसी नए सदस्य देश को वीटो का अधिकार मिले, क्योंकि इससे वीटो पावर देने की उनकी जो शक्तियाँ हैं वो कमजोर हो जाएँगी। लेकिन किसी देश के लिए वीटो पावर क्यों जरूरी है? देखिए, इसी वीटो पावर का इस्तेमाल करके रशिया ने कई बार भारत के खिलाफ आए रेजोल्यूशन को पास होने से रोका है। 1957 से 1971 के बीच रशिया ने छह बार अपना वीटो पावर यूज करके भारत के खिलाफ लाए गए फैसलों को रोका। इसमें कश्मीर मुद्दे से लेकर गोवा की आजादी तक से जुड़े रेजोल्यूशन शामिल थे। रशिया ने भारत को वीटो का इस्तेमाल करके कब कब सपोर्ट किया, इस टॉपिक पर हमने आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब कुछ दिन पहले भारत ने परमानेंट मेंबरशिप और वीटो को लेकर UNSC में काफी तीखी प्रतिक्रिया दी है। सिर्फ पाँच देशों को वीटो पावर दिए जाने और उसके राजनीतिक दुरुपयोग को लेकर भारत ने अपनी नाराजगी जाहिर की। भारत ने कहा कि जहाँ तक वीटो के अधिकार की बात है तो या तो सभी देशों के साथ आप एक जैसा व्यवहार कीजिए या फिर नए सदस्यों को भी वीटो का अधिकार दीजिए। भारत का कहना है कि पाँचों परमानेंट मेंबर्स ने वीटो का इस्तेमाल अपने पॉलिटिकल फायदों के लिए किया है हमेशा।
भारत ने कहा कि UNSC में, यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में वीटो के इस्तेमाल का अधिकार केवल पाँच देशों के पास है और ये दुनिया भर के सभी देशों के लिहाज से सोवेरियन इक्वालिटी के आइडिया के खिलाफ है। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि मौजूदा समय में UNSC के परमानेंट मेंबर अपने पॉलिटिकल हितों को ध्यान में रखकर फैसले लेते हैं, जो कि दुनिया के बाकी देशों के लिहाज से काफी अनफेयर है। आप देख रहे हैं होंगे कि सीरिया में वॉर चल रही है, यूक्रेन और रशिया के बीच इस समय जंग छिड़ी हुई है, सूडान में इस वक्त सिविल वॉर जैसी सिचुएशन पैदा हो गई है, जिसकी वजह से इस वक्त सूडान में फंसे भारतीयों को भारत लाया जा रहा है। और अगर इतने सारे देशों में युद्ध चल रहा है, वहां अशांति फैली है, जब दुनिया भर के कई देशों में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, तो ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जिम्मेदारी होती है कि वो इन देशों में शांति और सुरक्षा को इंश्योर करे। मगर क्या वाकई यूनाइटेड नेशन ऐसा कर रहा है? इस पूरे मामले पे आपकी क्या राय है, मैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।